नमस्कार, मैं हूं Ashutosh Dixit, The Autring में आपका स्वागत है। क्या रशिया युद्ध चाहता है? ये सवाल बीते कुछ समय से चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि हाल ही के दिनों में रशिया ने अपने पड़ोसी मुल्क यूक्रेन की सीमा के समीप अपने सैनिकों की तैनाती तेज कर दी है, जिस वजह से पश्चिमी देश और रशिया के बीच टकराव की संभावना बढ़ गई है। आपको बता दें कि हाल ही में सोवियत संघ के विघटन को 30 वर्ष पूरे हो गए, जिसे रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने 21वीं सदी की सबसे बड़ी जियोपॉलिटिकल त्रासदी बताया। उन्होंने कहा कि सोवियत यूनियन के इस विघटन के कारण हमने हजारों वर्षों में जो जमा किया था उसे एक झटके में ही खो दिया। गौरतलब है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ वैश्विक और आंतरिक समावेश के कारण 14 देशों में बंट गया था, जिसमें सबसे बड़ा भूभाग होने के कारण रशिया को उसका उत्तराधिकारी माना जाता है। कई वैश्विक सलाहकार ये भी मानते हैं कि रशिया अपनी पुरानी खोई विरासत को फिर से पाना चाहता है। इस पर आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताएं। बाकी खबरों के लिए बने रहें The Autring के साथ। धन्यवाद।